जय हिंद दोस्तों, मैं सनी HARRIER TRADING से आपका welcome करता हूं मेरे YouTube चैनल पे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं लास्ट वीक के टेक्निकल एनालिसिस के बारे में एक बार, और आने वाले वीक के लिए bank nifty का हम एक बार टेक्निकल एनालिसिस करेंगे और पता लगाने की कोशिश करेंगे क्या ट्रेड ले सकते हैं हम ऑप्शन बाइंग में और ऑप्शन सेलिंग में। जैसा कि लास्ट वीक के टेक्निकल एनालिसिस में हमने ये डिसाइड किया था कि मार्केट अगर 39,400 से लेके 39,600 के लेवल पे कहीं ओपन होता है और एक या दो दिन यहाँ कंसोलिडेट करता है और कंसोलिडेट करने के बाद अगर ये ऊपर के लिए ब्रेकआउट करता है तो हम यहाँ पर अपना 39,600 का पुट शॉर्ट कर सकते हैं या उसी के साथ 39,600 का कॉल भी बाय कर सकते हैं। तो मार्केट में जैसे ही मंडे के दिन में मार्केट ओपन हुआ तो वो ऑलमोस्ट 39,400 के लेवल के आसपास में कहीं ओपन हुआ और ट्यूसडे के सेशन में भी यहीं पे कहीं हॉल्ट किया मार्केट। और जैसे ही वेनसडे के सेशन में मार्केट ने यहाँ पर 39,600 का ऊपर के लिए ब्रेकआउट कर दिया था तो वैसे ही हमने यहाँ पर 39,600 का पुट शॉर्ट कर लिया था। यहाँ से हमारा जो पहला टारगेट था वो ऑलमोस्ट 40,000 से लेके 40,200 के लेवल के बीच में था, जो हमने बहुत ही इजीली वेनसडे के दिन ही अचीव कर लिया था। उसके बाद में थर्सडे के दिन में हमें एक दिन का गैप मिला और उसके बाद फ्राइडे के सेशन को जब मार्केट गैप अप ओपन हुआ तो वहाँ पर बहुत ही अच्छा बुलिश साइड में खुद को एक तरफ से संभाल के रखा है और यहाँ पर जो उसने बहुत ही अच्छे तरीके से खुद को बुलिश साइड में संभाल के रखा है। तो आने वाले वीक में जो हमें यहाँ पर कंसोलिडेट करने के बाद एक ब्रेकआउट मिलेगा तो यहाँ से हमें कम से कम 1000 से 1500 पॉइंट का मूव ऊपर के लिए मिलने की तैयारी होने वाली है। तो दोस्तों हमारा जो पहला टारगेट था 40,000 से लेके 40,200 का, वो हमने वेनसडे के दिन बहुत ही इजीली अचीव कर लिया था। और जो सेकंड टारगेट था हमारा 40,500 से लेके 40,400 के लेवल का, वो भी हमने फ्राइडे के सेशन में बहुत ही इजीली अचीव कर लिया था। तो ये रहा दोस्तों bank nifty का टेक्निकल एनालिसिस लास्ट वीक के लिए। चलिए अभी देख लेते हैं bank nifty आने वाले वीक में कैसा परफॉर्म करता है और उसके प्राइस एक्शन के हिसाब से हमारा क्या प्लान ऑफ एक्शन रहने वाला है, और उसी के साथ हम इसकी टेक्निकल एनालिसिस करेंगे और पता लगाने की कोशिश करेंगे क्या ट्रेड ले सकते हैं हम ऑप्शन बाइंग में और ऑप्शन सेलिंग में। मान लेते हैं bank nifty अगर आने वाले वीक में 40,200 से लेके 40,600 के लेवल के बीच में कहीं ओपन होता है और ओपन होने के बाद ये यहाँ पर फिर से एक या दो दिन यहाँ कंसोलिडेट करता है इसी 400 पॉइंट के लेवल के बीच में, और कंसोलिडेट करने के बाद ये अगर 40,600 के लेवल को या 800 के लेवल को क्रॉस करता है ऊपर के लिए, तो जैसे ही ये क्रॉस करेंगे ऊपर के लिए वैसे ही हम 40,600 का पुट शॉर्ट कर सकते हैं या उसी के साथ 40,600 का कॉल भी बाय कर सकते हैं। यहाँ से हमारा पहला टारगेट जो रहने वाला है वो ऑलमोस्ट 41,000 से लेके 41,200 के लेवल पे रहने वाला है। अगर मार्केट यहाँ पर वेनसडे तक सस्टेन करना स्टार्ट कर देता है और सस्टेन करने के बाद यहाँ पर वेट करता है एक दिन का, तो हमें एक्सपायरी के दिन में एक बड़ा मूव देखने के लिए मिल सकता है।
जो रहने वाला है ऑलमोस्ट 41,500 से लेके 42,000 के लेवल के बीच में। अगर ये टारगेट हमें थर्सडे या फ्राइडे के दिन में इजीली मिल जाता है तो हम इसी लेवल के बीच में अपनी सारी पोजीशंस जो है वो स्क्वायर ऑफ करना स्टार्ट कर देंगे, क्योंकि यहाँ से जब मार्केट ऊपर के लिए ब्रेकआउट की तैयारी करेगा ऑलरेडी हमें यहाँ से 200 से 300 पॉइंट का लॉस होने वाला है, क्योंकि हम वहाँ पे अपनी एंट्री करने वाले नहीं है। तो जैसे ही हम 40,800 के लेवल को ये ऊपर के लिए ब्रेकआउट करेंगे तो हम 40,600 से लेके 40,800 के बीच में कहीं भी एंट्री अपनी कर सकते हैं और उसके बाद में हमारा जो पहला टारगेट है वो 41,000 से लेके 41,200 के लेवल के आसपास में रहने वाला है। अगर मार्केट यहाँ सस्टेन करता है या कंसोलिडेट करना स्टार्ट करता है तो हम अपनी सेकंड टारगेट के लिए यहाँ पर वेट करेंगे और यहाँ पर अपने जो सारे स्टॉप लॉसेस है वो कॉस्टिंग के आसपास में लाके ट्रेल करना स्टार्ट कर देंगे। और जैसे ही हमें वेनसडे, थर्सडे या फ्राइडे के दिन में हमें ये सेकंड टारगेट मिल जाता है 41,500 के लेवल के आसपास का, तो हम यहाँ पर अपनी सारी पोजीशंस जो है वो स्क्वायर ऑफ करना स्टार्ट कर देंगे। चलिए अभी मान लेते हैं BANK NIFTY अगर 40,200 से लेके 40,600 के लेवल पे कहीं ओपन होता है और ओपन होने के बाद ये यहाँ पर कंसोलिडेट करता है कुछ एक या दो दिन, मीन्स मंडे या ट्यूसडे के दिन, और कंसोलिडेट करने के बाद ये 40,200 के लेवल को नीचे के लिए ब्रेक डाउन करता है। तो जैसे ही ये 40,200 के लेवल को ब्रेक डाउन करेगा वैसे ही हम 40,200 का पुट बाय कर सकते हैं या उसी के साथ 40,200 का कॉल भी शॉर्ट कर सकते हैं। यहाँ से हमारा पहला टारगेट जो रहने वाला है वो ऑलमोस्ट 39,800 से लेके 39,500 के लेवल के आसपास में रहने वाला है। अगर ये टारगेट हमें वेनसडे या थर्सडे तक इजीली मिल जाता है और यहाँ पर मार्केट कंसोलिडेट करना स्टार्ट कर देता है थर्सडे के दिन में, तो हम अपने सारे स्टॉप लॉसेस जो है वो 40,200 के लेवल पे ट्रेल करना स्टार्ट कर देंगे, मीन्स हमारे कॉस्टिंग पे, और यहाँ से वेट करेंगे हमारे सेकंड टारगेट का। यहाँ से हमारा सेकंड टारगेट जो रहने वाला है वो ऑलमोस्ट 39,400 से लेके 39,200 के लेवल पे रहने वाला है। अगर ये टारगेट हमें फ्राइडे के दिन में इजीली मिल जाता है तो यहीं पे हम अपनी सारी पोजीशंस जो है वो स्क्वायर ऑफ करना स्टार्ट कर देंगे। ध्यान रखिए दोस्तों, ऊपर से ये जो ट्रेंड लाइन आ रही है यह बहुत ही अच्छे खासे रेजिस्टेंस का काम कर रही है और यहाँ पर एक चैनल पैटर्न फॉर्म हो रहा है डाउन साइड के लिए जो ऊपर ब्रेकआउट की तैयारी के लिए रेडी है। अगर ये चैनल ऊपर के लिए ब्रेकआउट करता है या कंसोलिडेट करके एक या दो दिन, तो उसके बाद हमें यहाँ पर ऑलमोस्ट 41,500 से लेके 41,600 के लेवल्स भी आने वाले वीक में देखने के लिए मिल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो ये वीक में कैंडल बना है वो बहुत ही अच्छा खासा ताकतवर एक पावरफुल बुलिश कैंडल बना है। तो ये यहाँ पर अगर इसको रिस्पेक्ट करता है आने वाले वीक में मार्केट इस कैंडल को रिस्पेक्ट करता है आने वाले वीक में मार्केट और यहाँ कंसोलिडेट करता है, तो आने वाले वीक में हमें यहाँ पर 1000 से 1500 पॉइंट का मूव देखने के लिए ऊपर के लिए मिल सकता है, क्योंकि ऊपर में ऑलरेडी चार बार यहाँ पर रेजिस्टेंस ले चुका है मार्केट और जैसे ये अभी ये रेजिस्टेंस जो है वो बहुत ही ज़्यादा वीक हो चुका है। तो जैसे ही मार्केट में 41,000 के लेवल टच करना स्टार्ट करेगा हम बहुत ही अग्रेसिव ट्रेड ऊपर साइड के लिए लेने वाले हैं आने वाले वीक के लिए।
तो ये जो चैनल फॉर्म हुआ है दोस्तों, ध्यान रखिए कि ये ऊपर नीचे जो वॉलेटिलिटी हुई है कंटिन्यू काफ़ी दिनों से ये वीकली जो कैंडल्स बनी है और इस वॉलेटिलिटी में हम जो फंसे हैं नीचे साइड के लिए, अभी इसका वक्त आ चुका है कि ये ऊपर साइड के लिए ब्रेकआउट करे और ऊपर साइड जब ब्रेकआउट करेंगे तो हमें बहुत ही अच्छा खासा टारगेट देने के लिए रेडी रहने वाला है। तो आप भी रेडी रहिए कि आप जो ट्रेड लेने वाले हो, जो हमने एक्सपेक्ट किया है कि अगर मार्केट 40,800 के लेवल को ऊपर के लिए ब्रेकआउट करता है तो वैसे ही हम 41,000 से लेके 41,500 के लेवल्स को पहले टारगेट करने की कोशिश करेंगे और उसी के साथ अगर हमें ये टारगेट इजीली अचीव हो जाता है और यहाँ पर कंसोलिडेट करना स्टार्ट कर देता है मार्केट, तो हम 41,500 से लेके forty one thousand, forty two thousand के लेवल भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। नीचे साइड जो एक बहुत ही अच्छा खासा यहाँ पर सपोर्ट लेके चला है मार्केट, तो यहाँ पर ध्यान रखिए अभी अगर आप कुछ पोजीशंस बाय करके चल रहे होंगे तो ये जो लेवल्स है 39,400 से लेके 39,600 के, ये आपके सपोर्ट लेवल रहने वाले हैं। तो आपने जो भी आपके पोजीशंस लिए होंगे वो इस, इस लेवल पे 39,600 के लेवल पे अपनी कॉस्टिंग पे लाके सब सारे स्टॉप लॉसेस जो है वो ट्रेल करना स्टार्ट कर दीजिए। तो एक बार फिर से रिकैप कर लेते हैं कि अगर इस ट्रेंड लाइन को मार्केट ऊपर के लिए ब्रेकआउट करता है तो हम यहाँ पर अपने अग्रेशन में ट्रेड लेने वाले हैं और अगर यहाँ पर मार्केट ऊपर सस्टेन करने वाला है तो हम सेकंड टारगेट के लिए यहाँ पर वेट करेंगे, नहीं तो हम 41,000 से लेकर 41,500 के बीच में कहीं अपनी सारी पोजीशन स्क्वायर ऑफ करने की सोचेंगे। तो ये रहा दोस्तों bank nifty का टेक्निकल एनालिसिस आने वाले वीक के लिए। अगर आप मेरे साथ जुड़ना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है Zerodha एंड Fyers का, आप वहाँ से अकाउंट ओपन कर सकते हो और उसी के साथ आप मुझे Facebook, Instagram पे भी फॉलो कर सकते हो। वीडियो इंटरेस्टिंग लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए और चैनल को ढेर सारा सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी ट्रेडिंग। जय हिंद, वंदे मातरम।